हाँ दोस्तों, स्वागत है आप सभी का apno ko sikhao channel में और मैं हूं नदीम खान। दोस्तों, इस तरीके से आप एक मोबाइल में ही दो google pay, दो phone pay, दो paytm ऐप को चला सकते हैं। दोनों पर आपके अलग अलग mobile number से आईडी बनी होगी, अलग अलग bank account चल रहे होंगे। तो आपका मन है तो चाहे आप दो google pay chalayen, चाहे आप दो phone pay chalayen, चाहे दो आप paytm ऐप को चलाएं, दोनों पर आपके अलग अलग नंबर से आईडी बनी होगी, अलग अलग bank account होंगे। इस तरीके से आप दो व्हाट्सअप, दो इंस्टाग्राम या फिर किसी भी ऐप को आप दो ऐप करके चला सकते हैं। कैसे करना है वो आपको बताते हैं। और ये तरीका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेफ है और सिक्योर है, क्योंकि जो भी आप दूसरा ऐप डाउनलोड करेंगे वो भी प्ले स्टोर से डाउनलोड होगा। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर चलना है और यहाँ पर आपको इसलैंड ऐप को डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। इसलैंड ऐप को आपको ओपन कर लेना है, थोड़ा यहाँ पर नीचे बढ़ना है, एक्सेप्ट कर देना है, एक्सेप्ट करना है, फिर से नेक्स्ट कर देना है। इसलैंड ऐप के अंदर तीन ऑप्शन आते हैं। पहला है डिस्कवरी। डिस्कवरी में इसकी कुछ सेटिंग आएंगी तो आपको सेटिंग कुछ भी नहीं करना, ऐसे रहने देना है। मेन लैंड के अंदर आपके फ़ोन के अंदर जितनी भी ऐप इंस्टॉल होंगे सभी ऐप की यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी। तो आप यहीं से किसी भी ऐप को क्लोन कर सकते हैं, दो ऐप कर सकते हैं, डुअल ऐप कर सकते हैं। कैसे करना है वो भी आपको बता देते हैं। अगर आपको लगता है कि क्लोन किया हुआ ऐप सेफ नहीं होगा तो आपको यहाँ पर एक वर्क नाम से फोल्डर दिखेगा। इसलैंड आपके फ़ोन में वर्क प्रोफाइल क्रिएट कर देता है ताकि आप काम के लिए इन ऐप को यूज़ करें और पर्सनल यूज़ के लिए उन ऐप को यूज़ करें। तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर मिल जाएगा। प्ले स्टोर में आप आईडी बना करके डायरेक्ट प्ले स्टोर से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप आपको क्लोन करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम क्लोन वाला तरीका यूज़ करते हैं क्योंकि वो आसान है और अच्छा भी रहेगा। इसलैंड पर क्लिक करते हैं तो हमें दो phone pay चलाना है तो हम phone pay पर क्लिक करते हैं और प्लस वाला ऑप्शन इस पर क्लिक कर देते हैं। सेटिंग पर क्लिक करना है, इस सेटिंग को चालू कर देना है एक बार और बैक कर देना है। अब इंस्टॉल पर क्लिक करना है तो देख सकते हैं इसके अंदर phone pay आ गया। इस पर क्लिक करते हैं और हम google pay और paytm दोनों को कर लेते हैं। फिर से इस पर आते हैं, paytm पर फिर क्लिक करते हैं और प्लस पर क्लिक कर देते हैं। इसको भी क्लोन कर लेते हैं, paytm को भी दो जगह हम कर लेते हैं, डुअल ऐप कर लेते हैं। google pay इसको भी हम डुअल ऐप कर लेते हैं, प्लस पर क्लिक करते हैं तो google pay और phone pay और paytm तीनों को मैंने डुअल ऐप कर लिया है, क्लोन कर लिया है। तो इस लैंड के अंदर आपको वो सारे ऐप दिख जाएंगे जो भी आपने डुअल कर रखे होंगे, क्लोन कर रखे होंगे या फिर इंस्टॉल कर रखे होंगे। तो इस लैंड के अंदर आपको प्ले स्टोर भी मिल जाएगा। आप चाहें क्लोन करना नहीं चाहते तो डायरेक्ट आप इस लैंड के अंदर जो प्ले स्टोर है तो उससे आप डायरेक्ट ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और अपडेट करना हो तो भी आपको अपडेट करते टाइम पर भी ये प्ले स्टोर इसका काम आएगा। ये प्ले स्टोर अलग है, आपके फ़ोन में जो प्ले स्टोर होगा वो अलग होगा। तो आप क्या करते हैं, हम यहाँ पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमारे फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो google pay हमारे फ़ोन में आ गए हैं। पहले वाला का मेरा google pay ये है जिस पर एक नंबर की सिम से मेरा google pay चल रहा है और दूसरा google pay ये आ गया जो कि क्लोन वाला है, इस पर ये क्लोन का लोगो आ रहा है। तो हम दूसरी सिम का आप जो है google pay दूसरी सिम से चलाएंगे तो हम इसमें आप चलाएंगे तो हमारे दोनों सिम से अलग अलग नंबर से google pay फ़ोन पर चल जाएंगे। दो paytm भी आ गए हैं तो मेरा पहला वाला paytm एक नंबर की सिम से इस पर चल रहा है, दूसरी सिम से हम इस पर यूज़ करेंगे अब। और दो मेरे phone pay ही हो गए हैं, एक नंबर की सिम से इस पर phone pay चल रहा है, दूसरी नंबर की सिम से हम अब इस पर phone pay हम यूज़ कर सकेंगे। आपको जिस भी ऐप को दो जगह यूज़ करना है उस ऐप पर आपको क्लिक करना है, उसके अंदर अपना मोबाइल नंबर डाल करके आईडी बना लेना है, bank account ऐड कर लेना है। लेकिन अगर आपको दूसरा google pay चलाना है तो google pay चलाने के लिए गूगल अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपका जो वर्क वाला फोल्डर है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर प्ले स्टोर है, इस पर आपको क्लिक करके इसमें आपको अपनी प्ले स्टोर की आईडी बना लेना है, गूगल अकाउंट ऐड कर लेना है। उसके बाद ही आप दूसरा इसमें google pay यूज़ कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में। जब तक के लिए good bye and take care.